Hello everyone, welcome to Learn English with Hafsa YouTube channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं A Hunger Artist by Franz Kafka. A Hunger Artist इस स्टोरी को लिखा है Franz kafka ने, जो कि एक जर्मन राइटर थे। उन्होंने इस स्टोरी को 1922 में पब्लिश किया with the name Ein Hungerkünstler. इस स्टोरी को 1938 में इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया और पब्लिश किया गया। इस स्टोरी को डिफरेंट टाइटल्स दिए गए, जिनमें से एक टाइटल a hunger artist था। ये कहानी है एक ऐसे आदमी की जो खुद को आर्टिस्ट समझता था। उसका आर्ट ये था कि वो खुद को भूखा रखता था कई कई दिन और पिंजरे के अंदर कैद रहता था। वो लोगों के सामने अपने इस आर्ट को प्रेजेंट करता था। वो अपने आप को आर्टिस्ट समझता था, लेकिन लोग उसका मजाक उड़ाते थे। उसका एक मैनेजर भी था, इम्प्रेसैरियो, जो कि लोगों को उसकी तरफ मुतवज्जो करता और उसके पास लेकर आता था। लोग उसके पास आकर उसका मजाक उड़ाते और कहते थे कि ये ड्रामा कर रहा है, असल में तो ये छुप छुप कर खाना खा लेता है। लेकिन उस आर्टिस्ट के लिए अपना काम ईमानदारी से करना ही सब कुछ था। वो चालीस दिन तक पिंजरे में कैद रहता। उसके बाद उसका मैनेजर इम्प्रेसैरियो आकर उसको पिंजरे से बाहर निकालता, जहाँ पर दो डॉक्टर उसका मुआयना करते और दो यंग लेडीज़ आकर उसे खाने की टेबल के पास लेकर जाती पकड़ के। इस तरह से वो कई दिन तक अपना काम जारी रखता है, लेकिन लोगों का इंटरेस्ट उसमें ख़त्म होता जाता है और उसका मैनेजर इम्प्रेसैरियो भी उससे अलग हो जाता है। अब वो एक सर्कस को ज्वाइन कर लेता है, जहाँ पे सर्कस की मैनेजमेंट उसका पिंजरा जानवरों के पिंजरे के करीब रख देते हैं, जहाँ पर लोग अक्सर आते जाते हैं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता लोगों का इंटरेस्ट उसमें वहाँ भी ख़त्म होना शुरू हो जाता है। लोग उसके इर्द गिर्द जमा नहीं होते और ना ही उसे देखने के लिए आते हैं। खाना छोड़ने की वजह से आर्टिस्ट बिल्कुल कमज़ोर पड़ जाता है, इतना कि उसका जिस्म ढांचे की तरह हो जाता है। आर्टिस्ट की यह हालत देखकर सर्कस का एक वर्कर उससे उसकी इस हालत की वजह पूछता है। वो उससे पूछता है कि वो क्यों भूखा रहा, जिस पर आर्टिस्ट जवाब देता है कि उसे उसकी पसंद का खाना कभी मिला ही नहीं। अगर उसको उसकी पसंद का खाना मिलता तो वो उसको भी पेट भर के दूसरे लोगों की तरह खाता और कभी भी भूखा ना रहता। और उसके बाद आर्टिस्ट मर जाता है और यहाँ पर ये कहानी ख़त्म हो जाती है। A hunger artist, ये स्टोरी असल में एक एलेगरी है। एलेगरी ऐसी स्टोरी या पोएम को कहते हैं जिसके अंदर कोई हिडन मीनिंग होता है। इस स्टोरी के अंदर भी एक हिडन मीनिंग है। कोई भी आर्टिस्ट, कोई पेंटर, कोई भी काम करते हैं तो उनको तब तक पसंद किया जाता है जब तक कि पब्लिक डिमांड करती है, जब तक कि पब्लिक उन्हें पसंद करती है, उनके काम को पढ़ती है।
किसी भी आर्टिस्ट के काम को वैल्यू उसकी मेहनत की बेसिस पे नहीं दी जाती, बल्कि पब्लिक की डिमांड पे, पब्लिक की वैल्यू पर दी जाती है कि कितना उसे पसंद किया जा रहा है। उस आर्टिस्ट की मेहनत को बिल्कुल भी नहीं देखा जाता और यही चीज़ हम इस स्टोरी के अंदर भी देखते हैं। स्टोरी के अंदर आर्टिस्ट खुद को भूखा रखता है कई कई दिन तक, लेकिन पब्लिक इसको ड्रामा कंसीडर करके उसका मजाक उड़ाती है और आहिस्ता आहिस्ता उसके अंदर इंटरेस्ट पब्लिक का ख़त्म होना शुरू हो जाता है और उसके काम की वैल्यू भी ख़त्म हो जाती है। इसी वजह से आर्टिस्ट एंड पे मर जाता है। और यहाँ पर ख़त्म होती है हमारी ये स्टोरी। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।